तो guys ये बहुत बार आप लोगों ने सुना होगा कि महँगाई भद्ता इतना बढ़गया केंद्रे करमचारियों का महँगाई भद्ता इतना बढ़गया इस तरीके से साल में लगवग 7% जो महंगाई बढ़ रही है उसके रेशियों में ये चीज बढ़ती है तो यहाँ पर आगर आप देखेंगे तो मैं सेलरी में बहुत ज़्यादा बड़ा योगदान इसका होता है आप ये देखिए एक सीनियर एलपी की सेलरी है और टोटल सेलरी तो इसमें 74,000 रुपए आपको दिख रही है लेकिन आप देखिए महंगाई बढ़ती का कितना important role होता है अगर basic पे 25,000 तो 16,000 यानि कि 16,000 रुपए तो सिर्फ और सिर्फ DA यानि कि महंगाई बढ़ता है और guys running staff को महंगाई बढ़ता हो या HR हो ये 130% पर मिलता है 130% का मतलब यह है कि जैसे अगर किसी का 50% basic है तो उसे 50,000 बेसिक है तो उसे 50,000 पे नहीं मिलेगा 50,000 की जगा 65,000 पे count होगा क्योंकि 30% जब extra हो जाता है 50,000 बेसिक का तो वो 65,000 का 53% हो चुका है 2017 में 17-18% के करीब था और अब यहां के 2017 के रहा हूं 2021 में 17% था और अभी जाके यह 53% हो चुका है हर साल लगवक 7-8% बढ़ता है तो 7% की दर से ये बढ़ रहा है जिस तरीके से महंगाई बढ़ती है बहुत सारी चीजों के रेट इसमें लिए जाते हैं दालों के और भी बहुत सारी चीजों के कि किस रेशियो में महंगाई बढ़ रही है और उसी रेशियो में ये बढ़ता है तो अभी तो यहां पे आप लोग तैयारी में हैं बहुत ही अच्छे से तैयारी कर रहे होंगे लेकिन अगर आप तैयारी नहीं कर रहे हैं तो कहीं न कहीं आप लोगों को सोचने की जरूत है कि गौर्वर्मेंट आपकी हर चीज का ख्याल रखती है कि महंगाई का आपके बच्चों की पढ़ाई का आपकी होलिडे वेकेशन्स का अगर आप कहीं घूमने जा रहे हैं तो वहाँ पे होलिडे हाउस बने हुए हैं आप उन में जाकर ठहर सकते हैं उसमें आपको बहुत कम पैसे मिलते हैं बहुत कम पैसों में 200-300 रुपे में रूम भी मिल जाता है खाना भी मिल जाता है लग्जरी बिल्कुल और इसी तरीके से बहुत सारी फैसिलिटीज आपको जाने आने के लिए पास देती है रेल थर्ड एसी, फर्स्ट एसी, सेकंड एसी मतलब हर चीज का आपके बच्चों को पढ़ाने के लिए चववन हजार पर एयर अगर आपका बच्चा होश्टल में पढ़ रहा है तो 80,000 बहुत अच्छी अच्छी चीजे आप लोगो को प्रोवाइड की जाती है लेकिन आप लोग महनत ही नहीं करना चाते हैं आप लोग चाते ही नहीं है कि आप लोगो को ये फैसिलिटीज मिले अगर मैं दिखाऊं तो तो गाईज ये देख सकते हैं यहाँ पर ये 22 तरिक की डेट का है ये 22 दस का है नोटिस जो रेलवे मंत्राले की ओर से ही आया है जिसमें बताया गया है कि जो महंगाई भत्ता है रेलवे करमचारियों का वो एक साथ से दे होगा रेलवे करमचारियों को एक साथ 2014 से प्रभावी संसोधित दरों पर महंगाई भत्ता प्रदान किया जाएगा तो जो इस महीने सेलरी आएगी उस महीने में आप लोग पाएंगे कि जो पिछले महीने हैं जैसे जुलाई से जुलाई में अभी तक कितना मिल रहा था पढ़ाई पे अपनी किताबों पे खर्च करने से बार बार कतराते हैं अब आप सोचिए कि अगर एक मतलब किसी का 50,000 बेसिक है ना तो 50,000 बेसिक और फिर उसका 30% एक्स्ट्रा लगेगा 50% का 30% एक्स्ट्रा तो 15,000 हो गया तो 65,000 रुपे पे मतलब 65,000 रुपे का 3% अगर आप निकालेंगे तो आप समझ लीजिए कितना आता है ठीक है और इसी तरीके से 65,000 का तो पता ही आप लोगों को 15,800 रुपे से उपर ही आ रहा होगा तो जितना आप पूरी लाइफ में मतलब तैयारी में खर्च करते हैं कि 2000 रुपे पूरा खर्च कर दिया आपने 2 साल में 3 साल में उतना तो आपको एक बार में मिल जाता है अगर एक ALP की भी बात करने तो minimum आप लोगों का 600, 700, 800 रुपे हर 6 महीने में तो increment होता ही होता है उस चीज में और एक होता है annually जो आप लोगों को 3% का increment मिलता है वो तो मिलना ही है अब आप देखिए जैसे मान लेते हैं 20,000 पे basic पे तो आप जाई रहे होंगे मान लिजे 20,000 basic पे जाते हैं तो 20,000 का ही अगर देखें 3% तो 600 रुपे होता है लेकिन आपको तो 20,000 का मिलेगा नहीं आपको 30% extra पे मिलेगा यानि कि 26,000 basic पे मिलेगा और 26,000 का multiply करेंगे 3% से तब आप लगाईए कि कितना मिलेगा 25 पिशतर लगबग लगबग साड़े 700 रुपे मिलेगा आप लोगो को तो ये एक बार में मिल रहा है साड़े 700 रुपे और फिर उसका ये हर महीने आप लोगो को extra मिलना सुरू हो गया है फिर इसी तरीके से अगले 6 महीने बाद फिर 4% बढ़ जाएगा तो इस तरीके से पूरे साल में ये काफी अच्छा वेनेफिट देखे जाता है और इसलिए मैंने आप लोगो को दिखाया था कि इसका सेलरी में जो रोल है वो काफी ज़दा important हो जाता है आप यहाँ पे देख सकते हैं ये देखे ये सेलरी में इसका कितना बड़ा important role play कर रहा है ये 16,000 रुपे मनलब जितना basic है उससे लगवग आधे से भी जादा सिर्फ और सिर्फ आप लोगो डी ये देखने को मिल रहा है 50% था उस टाइम पे तब भी यहाँ पे आप लोग देख लीजे कि 16,000 मिल रहा है और अब 53% हो गया है तो कितना जादा मिलेगा फिर इसी तरीके से हर साल annually भी आप लोगों का 3% का increment होता है हर चीज का अगर ख्याल रख रहे हैं ये लोग तो आपको पहले इसके लायक बनना तो होगा ना आप लोग चाहते हैं कि ना मैं तुम किताब भी नहीं लूँगा ना मैं पढ़ाई करूँगा ना मैं खर्चा करूँगा तो गाइज अभी भी मैं आप लोगों से कह रहा हूँ कि आप जहां मन करें वहां से तैयारी स्टार्ट करिए अपने इन लास्ट टाइम को बरबाद मत करिए गवर्मेंट नौकरी अगर आप लोगों को चाहिए तो निश्ची तोड़ से आपको महनत करने की तो अवश्यक्ता है अगर अभी भी आप लोग टेक्नीशन वाले स्टार्ट से लिए तो आज से 32 डेज बच रहे हैं बहुत ही कम सामय बच रहा है अब तो मतलब यह समझे लिए प्री तो चलो किलियर होई जाएगा लेकिन में सून्स का अभी से नहीं कह सकते हैं अगर टाइम मिलेगा तो आप निश्ची तोड़ से कर लेंगे चाहें तो निस्ची तोड़ से इस चीज का बेनेफिट ले सकते हैं और ये जितनी वी बेनेफिट्स हैं देखिए बच्चे देखते हैं कि बहिया आप लोगों को तो या गवर्मेंट इंप्लोईज को तो यह मिलता है वो मिलता है अरे तो उन लोगों ने पढ़ाई भी किया है, उन लोगों ने ऐसे नहीं किया जैसे आप लोग कर रहे हैं, अपने कीमती समय को उन लोगों ने बरवाद नहीं किया है, वो अपने कीमती समय को यूटलाइज किया है, ना उन्होंने कभी, देखे, किसी भी इंसान से पूछ ल तो guys यह most important चीज है जो अभी railway employees के लिए increment देखने को मिला है और यह बहुत अच्छी चीज है हर बार होता है यह हर साल अब आप सोचे ना हर साल 7% यह increment हो रहा है हर साल 7% की दर से 7 या 8% ठीक है और जैसे ही 50% cross हुआ तो बाकी सारी चीजे भी किसने से cross हो गई जैसे यह cross मिलेगा अब अब ज़्यादा मिलेगा strength को allowance जो मिलता है आपके बच्चे पड़वरना के लिए यह बाकी भी HR जो है पहले 27% मिल रहा था तो 27%, 9%, 18% मिल रहा था तो अब बो 10, 20, 30% हो चुका है इस तरीके से आप लोग देख रहे हैं तो हर चीज में increment दिखता है DA की बढ़ जाती है और अब इसका pay revised होगा आप देखिए पहले जो pay revised हुआ था 7,000 से सीधा 18,000 हो चुका था तो मनला बहुत अच्छा salary hike देखने को मिला था तो अब salary hike मिले या कुछ मिले यह तो तब ही benefit मिलेंगे न जब आप लोग government employee होंगे आप बनना ही नहीं चाहते आप तयारी ह नहीं करना चाहते तो बताओ कैसे किया जा सकता है तो गई अगर आप लोग तैयारी करना चाहते हैं निश्चित तोड से आप हमारे साथ भी जुड़ सकते हैं किसी odds के साथ तैयारी करना चाहते हैं तो करें लेकिन बस इस बार selection लीजिए हर हाल में selection लीजिए यह बहुत ब लोगों से कहूंगा कि जी जान लगा कि जितनी मेहनत कर सकते हो ना आप उतनी मेहनत करिए और देखो सेलरी कम नहीं होती है इस सेलरी के लिए आप लोग पढ़ रहे हैं यह देखिए जरा सेलरी लगवग लगवग इतनी ही होती है 75,000 रुपए और 70,000 रुपए सेलरी उठाओगे इतनी ही मिलती है तो अगर 2-3 साल के अंदर आप 75,000 रुपए के इंसान बन रहे हो तो आपको मेहनत तो करनी पड़ेगी अच्छा आप बताईए अग जब आप सेलरी आपकी आएगी अब भाई वो 10-10 रुपए 20-20 रुपए में आपको चीजे प्रोबाइड करा रहे हैं 200-200 रुपए में आपकी तयारी करा रहे हैं आपने 1000 लाख रुपए अपने खर्चे कर दिये डिप्लोमा आई टी आई में तब कुछ नहीं मिला और अब यहाँ पे जिस चीज से आपक तयारी करिए क्योंकि सेलरी इतनी यह तो कम भी है मैं दिखा रहा हूं कई जगा पे इससे भी जादा सेलरी बनती है और कई जगा पे इससे बहुत कम भी सेलरी बनती है तो इस तरीके से देख लीजे इसमें कहीं भी सेलरी में कुछ नहीं देखे यही तो important factors हैं 20,000 गया असपास होता तो सेलरी सीधा 78,000 रुपए हो गई होती इस तरीके से चीजे देखने को मिलती है तो गाईज मिलेंगे फिन नेक्स्ट वीडियो में अगर आप ITI करने के बाद डिप्लोमा करने के बाद 78,000 रुपए कमा रहे हैं तो यह बहुत बड़ी बात है बहुत ब गाली जी